स्यादवादन यशटद्राव्य गुण पल्याय और प्रमान का जड कर्म चेतन बंधकारू कर्म के अबसान का कहकर स्वरूप यथार्थ जग का जो किया उपकार है उसके लिए जिनवाणी मा को वंदनाशत बार है वंदनाशत बार है वंदनाशत बार है कर्म ज्ञान नहीं है क्योंकि कर्म कुछ जाने नहीं बस इसलिए ही कर्म अन्यरू ज्ञान अन्यश्रमन कहे धर्म ज्ञान नहीं है क्योंकि धर्म कुछ जाने नहीं बस इसलिए ही धर्म अन्यरू ज्ञान अन्यश्रमन कहें अधर्म ज्ञान नहीं है क्योंकि अधर्म कुछ जाने नहीं बस इसलिए ही अधर्म अन्यरू ज्ञान अन्यश्रमन कहें काल ज्ञान नहीं है क्योंकि काल कुछ जाने नहीं बस इसलिए ही काल अन्यरू ज्ञान अन्यश्रमन कहें आकाश ज्ञान नहीं है क्योंकि अकाश कुछ जाने नहीं बस इसलिए आकाश अन्यरू ज्ञान अन्यश्रमन कहें अध्यवसान ज्ञान नहीं है क्योंकि वे अचेतन जिन कहें इसलिए अध्यवसान अन्यरू ज्ञान अन्यश्रमन कहें नित्य जाने जीव बस इसलिए ग्यायक भाव है है ग्यान अगतिरिक्त ग्यायक भाव से यह जानना ज्यान ही समदिष्टी सैयम सूत्र पूर्मग तांग भी सद धर्म और अधर्म दीक्षा ज्यान है यह मुध कहें इस ज्यान गुण के बिना जन प्राप्तीन शिव बद की करें यदि चाहते हो मुक्त हो ना ज्यान का आशै करो इस ज्यान में ही रत रहो संतुष्ट नित इस में रहो बस त्रिप्त भी इस में रहो तो परम सुख को प्राप्त हो परमार्थ है है ज्यान मय है समय शुथ मुनि के वली इस में रहे थिर अचल जो निर्वान पावे वे मुनि निज आत्मा ही ज्यान है दर्शन चरत भी आत्मा अर योग संबर और प्रत्या ख्यान भी है आत्मा निर्दंथ है नीराग है निशन्य है निर्दोश है निर्मान मद्य है आत्मा निश्काम है निश्कोध है निर्दंथ है निर्द्वन्थ है यह निरालंबी आत्मा निर्देह है निर्मूढ है निर्भई निर्मम आत्मा ज्यानी विचारे स्तरह यह चिंतवन उनका सदा के वल्य दर्शन ज्यान सुक शक्ति स्वभावी हूं सदा ज्यानी विचारे देखे जाने जो सभी को मैं वही जो नाग रही पर भाव को निज भाव को छोड़ी नहीं गुण आठ से है अलंकृत अर जन्म मरण जरा नहीं है सिद्ध जैसे जीवत्यों भवलेन संसारे वही शुत्थ अविनाशे अतिंद्री अपादे हनिर मल सिथ जों लोका क्रमे जैसे विराजे जीव है भवलीन क्यों कर्म से आबथ जी यह कथन है व्यवहार का पर कर्म से नाबथ जी यह कथन है परमाथ का अबथ है आबथ है जी यह सभी नया पक्ष है नया पक्ष से अतिक्रांत जो वही समय का सार है जिस भाति प्रक्या छैनी से पर से विभात किया इसे उस भाति प्रक्या छैनी से ही अरे ग्रहल करो इसे इस भाति प्रक्या ग्रहे की मैं हूँ वही जो चेतना अब शेश जो है भाववे मेरे नहीं यह जानना इस भाति प्रक्या ग्रहे के मैं हूँ वही जो देखता अब शेश जो है भाववे मेरे नहीं यह जानना इस भाति प्रक्या ग्रहे के मैं हूँ वही जो जानता अब शेश जो है भाववे मेरे नहीं यह जानना जो सो रहा व्यवहार में वह जागता नेजकार्य में जो जागता व्यवहार में वह सो रहा नेजकार्य में व्यवहार से यह है आत्मा खटपट रथा दिक द्रफ्य का इंद्रियों का कर्म का नुखर्म का करता कहा पर द्रव्य मैं हो जाए यदि पर द्रव्य में कुछ भी करें पर द्रव्य मैं होता नहीं बस इसलिए करता नहीं ना घट करे ना पट करे ना अन्य द्रव्यों को करें करता कहा तत रूप परिणत योग अर उप योग का ज्याना वरन आदिक चुपुत गल द्रव्य के परिणाम है उनको करें आत्म जो जानते वे ज्यानी है निजक्रित शुभा शुभभाव का करता कहा है आत्मा वे भाव उसके कर्म है वे दक है उनका आत्मा जब संक्रमन ना करे कोई द्रव्य परगुण द्रव्यमे तब करे कैसे परिणामन एक द्रव्य परगुण द्रव्यमे अम नमहा शुडेव्याप ओम नमह सुद्धे ग्या, ओम नमह सुद्धे ग्या तिस्तालीस, सुर्टालीस में गाथा पची सलंग पंदर गाथाओ जेनो पाठ अप्डे आजे विशेश वोपे कर्यू बद्धी पंदर गाथाओ समय सार्मा त्रण सोने नेवू थी चार सोने चार नम्बर नी गाथाओ सुद्धी नी गाथाओ जे पंदर गाथाओ नो आको एक सरस्मजानो गुरूप जे अने आमा सर्व विशुद्ध ग्नान अधिकारमा करता ने भोगता पना थी ग्नान स्वभावने भिन्य दर्शायवा तेले आना दी करता पनू अने आना दी भोगता पनू एना ती भिन्यतानो तो भान कराईवा पची कहे छे अन्य द्रव्य अने अन्य द्रव्यों ना भाव पर द्रव्य अने पर द्रव्यों ना भाव तेना थी पन अवे ग्नान ने जुदा सिद्ध करें छे करता पनाती जुदो, भोगता पनाती जुदो, यह नहीं तो वात थेगे। रूप, वर्ण, गंध, रबर, रस, स्वर्ष, पची कर्म, धर्म, पची अधर्म, पची काल, आकाश, अध्यवसान, अवावा बद्धा भाव। कराएवा, एवी आब हो अपूर्व गाथाच, गाथाओचे, पंदर गाथाओचे, कर्म, धर्म, हेतु, बोलो. एवी जरिते आकाश, आकाशना हेतु, बोच रस गाथाओचे बद्धिया, भेद विधिनान परक बद्धी गाथाओचे, एना इगाथाओचे, पंदर गाथाओचे, पहला, एक कलश लिदेल चे आमा, इतह पदार्त प्रतन अवगुंठनात, विना कृते रेक मना कुलं जलत, समस्त वस्त व्यतरेक निश्यात, विवेजितं ग्यानं इह अवतिष्टते, यहां सबसे भिन, अपने में ही मगन रहने वाला ग्यान, जो अनाकुल है, आकुलता रहित हैं, अचल हैं, यद्यपी गेयों को चानता है, फिर भी गेयों से भिन है, इस प्रकार यहां इन पंद्र गाथाओं में भेद विज्ञान परक हावना है, इसलिए मैं बार-बार कहता हूँ, शुद्धात्म शतक की जो गाथाएं हैं, इन गाथाओं का हमें एक सामाईक पाठ की भांती, सामाईक की भांती हम आप लोगों को अभ्यास, चिंतन करना चाहिए, जिससे की आपको इसकी गंभीरता ख्याल में आवे हम आप लोगों, मतलब बेद विज्ञान में तो मूल तो भावना ही मुख्य है, बेद विज्ञान में मूल तो भावना ही मुख्य होती है, तो भावना हमेशा द्रड द्रड तर होती चली जानी चाहिए भावना भव नाशिनी और भावना भव वर्धिनी कई बार हम आप लोग बोलते हैं यदि तत्वा अनुकूल वस्तू के अनुकूल आत्न हित के अनुकूल यदि भावना होवे तो भावना भव भव को नाश करने में समर्द हो लेकिन यदि भावना विपूरीत मार्ग में लगी होवे संयोग से संबंदीत विशे भोगों आधिक में विकथाओं में लगी होवे अनर्थ पापों में लगी होवे तो वह भावना भव वर्धिनी को भव को बढ़ाने वाली भावना सिद्ध हो सकती है कशायों के रंगों में रंगी हुई भावना भव को बढ़ाएगी और वीत रागता के रंग में रंगी हुई भावना भव का अभाव करेगी ऐसा यह भेद विज्ञान का मार्ग है आज हम आप लोगों ने अभी 30 गाथाओं का पाठ कि पचास से 81-81 नंबर तकी गाथाओं का पाठ कि जो जो भी लोग समय पे पहुँचे हों गाथाओं का पाठ का लाब लिया होगा यह भावना का विशेय है चार-पांच मिंट पहले कि आज कि आया की जिए इस प्रकार के वह रागय प्रहरा का अध्याथमीक पाठ का इक सामाइक जैसा ही है इनका हमें लंग मिल सकता है चलिए अब हम आप लोग सत्ता स्वरूप सर्वग्यता से संबंदित सर्वग्य भगवान की सत्ता वस्तु स्वरूप की सत्ता सिद्ध करने वाली रचना सत्ता स्वरूप के आधार से हम आप लोग स्वाध्याय कर रहे हैं बहुत संदर, बहुत मार्मिक प्रकरन हम आप लोगों ने उसमें प्रारम किया है। ये सामने वाले को ये प्रश्ण खड़ा होता है कल जो हम आप लोगों ने विशेय देखा था। इस तोत्र आधिक में स्थुती साहित में स्थोत्र साहित में चरणान योग की रचनाओं में ऐसे चमतकार आधिक की चर्चाएं बहुत आती हैं कि राजा राणी ने भगवान की पूजा कराई सिद्चक्र मंडल विधान कराया सिद्चक्र मंडल के बारे में आता है कि स्रीपाल और महिना सुन्दरी ने सिद्चक्र मंडल विधान करवाया और स्रीपाल का कोड रोग दूर हो गया देखो जगत का अज्ञान कैसा होता है निमीत नेमितिक संबन्दों में जगत को करता कर्म पना दिखता है सहज निमीत नेमितिक संबन्द होता है वहाँ जगत को क्या दिखता है करता करम पना दिखते ला है बहुत बड़िया समझो मंदीर खड़ा किया निर्मान समीती ने इसने निर्मान समीती ने अब जितने भी उसमें पांच-पचास लोग होंगे न उस सब अपने आपको ऐसा समझेंगे कि यह मंदीर हमने खड़ा कि अब मंदीर से पूछो किसने ख कि हम स्वतंत्र और स्वाधीन केवल योग और उपयोग ही तो लगा है ना सामने वाले के बलकि योग और उपयोग बरबाद हुआ है वही योग और उपयोग अपने में लगता होता तो शुद्धोपयोग होता मंदिर निर्मान में लगा उन तो शुभोप योग हो गया और उस शुभोप योग में धर्म मानेगा उससे धर्म मानेगा तो अशुभोप योग हो गया शुद्धुप योग का तो सवाली नहीं हो बास समझ में आ रही है योग और उपयोग अपने में लगता होता तो समझ में आरे ही बाते हैं आपको यह सब भेद विज्ञान की बाते होती हैं और बहुत एकागरता पुर्वक बहुत शांती से इन विशियों का हम आप लोगों को आलोडन करना चाहिए चिंतन करना चाहिए कहने का मतलब यह है कि भक्तामर सोत्र है कोई कम माननेता हैं नहीं है भक्तामर के बारे में जैसे अखंड पाठ के बारे में आप लोगों से कहा था नमोकार मंतर का अखंड पाठ भक्तामर सोत्र का अखंड पाठ जैसे स्रीमच जी और आनली जो होते हैं खास करके, स्रीमच जी के वहाँ जो ज्यान मंदिर आधी होते हैं वहाँ तो, उनके तो दैनिक कारिकरम में, सुबह और शाम, कल्यान मंदिर सोत्र, ये कायम पाथ करने की पदती हैं, आप राजकोट के लोगों ने देखा होगा ज्ञान मंदीर गए हों गए हैं न सभी लोग तो वहां बोर्ड के ओपर लिखा होता है टाइम टेबल में संध्या वंदन आर्थी और उनमें और सारी बातें लिखी होती है कल्यान मंदीर सोतर क्या है पार्षाद भगवान की सुथी है और कुछ नहीं है पार्षाद भगवान कुछ करा देवे ऐसा कुछ अचारी मुनी बहगवन तो उनको जब भक्ती भाव उभरते हैं तो स्वाभावी क्रूप से तीरतंकरों की भक्ति यहां लिखते है जीसे मैं आपको आठ दस भक्तियों के नाम बताते है जैसे बक्तामर सोतर को आप जानते ही है कल्यान मंदीर सोत्र हार्षमात भगवान के सुति है विशाप हार सोत्र ये भी वीत्रागी जनेंद भगवान के सुति है अब ऐसे ही स्वयंबु सोत्र स्वयंबु सोत्र में तो अनेकांत में वस्तु व्यवस्था का वर्नन पूरा किया है समंधवद्र आचारे में तो अनेकांत में अच्छा और किसी तिर्थंकर का नाम नहीं लिया उसमें स्वयम्भू-सोत्र में इसमें 2400 तिर्थंकरों की सुति है लेकिन हर तिर्थंकर की सुति में उन्होंने गेहरा कत्वक ग्यान डाल दिया स्तवन मंजरी में गुजराती में हैं सब जगे हैं अपने पास उनका स्थुति विद्या समंद्वद्र आचारी की रचना है 24 स्थिर्थंकरों की बंदना स्थुति विद्या नाम है उसका युक्तियानुशासन वो भी एक भक्ति-परक रचना है कि नाने कांत में नियाए का सारा वर्नन है ऐसे ही अम्रिच चंद्राचाहरे देव ने एक ग्रंथ लिखा जिसका नाम है लगू तक्व स्पोट यहां राच्वोट में हम आप लोगों ने लगवड़ दाइचे तीन साल तक सुबह हम आप लोगों ने साध्या लिया है 625 श्लोक हैं 25 अध्याए हर अध्याए में 25 पच्चीस श्लोक है 625 श्लोकों में सरवग्यता वीतरागता लोका ज्यान कैसा होता है फिर भी ज्यान कैसा अगियों से भिन रहता है ज्यान गेई की भिन्नता सरवग्यता की पराकाश्चा वीतरागता की महिमा उस्तु स्वातंत्र की चर्चा बहुत अध्भुत भक्ती भावों की गहराई उस लगुत अत्यस्पोर्ट में एक श्लोक आता है बहुत बढ़िया चंदवाड़ा एक गाव है चंदवाड़ा यंपी में नाधपूर के पास है वहाँ एक दो-तीन बार मेरा स्वात्या के लिए जाना हुआ था जहां वक्ता बेढ़ता है गांधी पे स्टेज है गांधी पे उसके पीछे ही एक वाकी लिखा हुआ है कोई लगुत तो स्पोर्ट का है उत्मचंजी सिवनी साथ थे चंदवाड़ा में रहे वो अन्त में उन्होंने लिखवाया था अम्रचंद्राचायर देव कहते हैं हेजनेद रोगवाद अने कांत में वस्तु व्यवस्ता से विप्रीत एक शब्द भी यदी मेरी जिवा उच्चा रेगी तो मेरी जिवा के सव तुकडे हो जाए यह अम्रचंद्राचायर देव लिखते हैं उसके यदी अने कांत में वस्तु व्यवस्ता से विप्रीत मेरी जिवा से एक भी शब्द यदी उच्चारण में आ जाए तो मैं चाहूंगा कि मेरी जिवा के सव तुकडे हो जाए इंसा का दोश ने लगेगा इसमें कम से कम वचन का तो दोश लगेगा ना हिंसा लिखा न जीवा के सव तुकडे हो जाए तो हिंसात्मक वचन ही है ना असत्य वचन योग अपन कह सकते हैं लेकिन अने कांत में वस्तु व्यवस्ता की दृड़ता देखो वस्तु स्वभाव की द्रिष्टी सामने रख करके भक्ती भाव होते हैं उसमें जिवंत तव बिना वस्तु स्वभाव की द्रिष्टी के भक्ती जो होती है बिना तत्वग्यान के जो भक्ती होती है वह भक्ती अंधी होती है क्या कहा मिने तत्व ज्ञान हो नहीं तत्व निर्णए नहीं हो और भक्ति होवे वो अंधिवक्ति होती है अंधवक्ति कहलाती है तत्व ज्ञान की आँख खुली होनी चाहिए समझ में आरे ही भाषा समझ में आरे ही समको ज्ञान की आँख खुली होनी चाहिए आगं की आँख खुली होवे और फिर भगवान की वक्ति होवे तो उस वक्ति में चैतन्य पना आचारे कुंद कुंदेव की भाशा में कहें, तत्वग्यान तो होवे नहीं, और भक्ति होती है, वरत होते हैं, सहीयम होते हैं, उसा बाल तप और बाल वरत कहला तो इसके लिए हम आप लोगों को स्वाध्याय अभ्यास कहा गया है पूजा भक्ति आधी का तीरत्यात्र आधी का विरोध नहीं है, वो समाधी के स्थान है, धर्मा यतन है, सरवग्यता को दर्शाने के लिए ज्ञाना यतन है, क्या कहा में इने, सरवग्यता को दर्शाने के लिए ज्ञाना यतन है, सरवग्यता की आराधना के लिए वे ज्ञानायतन है लेकिन इस बात का हमें भेद विज्ञान होना चाहिए वे व्यवहार ज्ञानायतन है परमार्थ ज्ञानायतन तो मेरे स्वरूप और स्वभाव में जिन देवतन मंदिर रहे जन मंदिरों में खोजते हसी आती है कि मानों सिद्ध भोजन खोजते योगसार याद करना जिन देवतन मंदिर रहे और जन मतलब सारी दुनिया जिन देवतन मंदिर रहे और जिन जन जिन मंदिरों में खोजते बोलो जिन देवतन मंदिर रहे तन मंदिर रहे तन रूपी मंदिर में जिन देव रहते हैं जिन देवतन मंदिर रहे जन मंदिरों में खोजते जन मतलब हमा आप तोड़े चले आते हैं मंदिर तोड़े चले आते हैं मंदिर आना गलत बात नहीं एक आत्मार्ति मुमुक्षू की चरिया है जैनिक चरिया है यदि दैनिक चरिया में जिनेद्र भगवन्तों के दर्शम यह जीव नियमित नहीं करे सुना आप यदि नियमित नहीं करे तो इसका जैनी पना नहीं है समझ में आ रही भाषा तोड़ा सा दर लगेगा यह इन दिनों कोरोना के काल में सुन करे क्योंकि कईयों को तो महिनों से भगवान के दर्शन नहीं होते हैं संडे के संडे दर्शन होते हैं आड दिन में पंदर दिन में बीस दिन में भगवान के दर्शन हो रहे हैं कैसा पापका उद्धे है सोचो तो सही आप तो जिनेंद भगवन्तों के दर्शन को आत्मार्ती के लिए दैनिक रिया है आगे का तो सब आपको ख्याल है जिन दर्शन के लिए दोड़े-दोड़े आना ही है लेकिन चाहे जितना दोड़ा-दोड़ा भागा-भागा आवे तब भी उसे इस मात का भेद्व ज्यान होना चाहिए जिन दर्शन कर निज दर्शन पा सद गुरू वचन सुहाए याते अंतर-दरश्टी विराजे जिन से जलके शांथि आपाए क्या कहा मैं ने जिन दर्शन कर निज दर्शन पा सद्गुरु वचन सुहा जनेंद भगवनतों का दर्शन करते करते निज आत्मा के दिव्य दर्शन का लाब लेना यह मुख्य है सद्गुरु के यह वचन है इसलिए तो जनेंद भगवान की छवी अंतर मुख्य है तो को हेतू बनाया कि भगवान की मुद्रा अंतर मुखी क्यों है क्योंकि हम दर्शन करने गए ना जिनेंद्र भगवान की अंतर मुखी मुद्रा हमें बताती हैं आंके बंद करो दर्शन करना बंद करो हाथ के उपर हाथ रखो और अपने में लीनो कुछ कहा मैंने हैं समझ में आये की नहीं यदि यह सिक्षा हमें नहीं मिलती है तो समझना हमें अभी जिनेद्र भगवान के दर्शन भी करना नहीं आता है सम्मेट दर्शन की बात तो बहुत दूर है अंतर मुख मुद्रा हो आत्म तत्व दर्शाय जिन दर्शन कर निजे दर्शन पा सद गुरु अचन सुहाय यहादे यह है यवहार और निश्चे की ऐसी अधूद संदी है हर क्रिया के पीछे यह वाकिय में जो बोल ला हूं आप याद रखिएगा और लिख्य भी रख सकते हैं हर अमारी हर क्रिया के पीछे धर्मी क्रिया की बात तरों आत्म कल्यान के लिए आत्म हित के लिए, आत्म क्रिया के लिए, आत्म कल्यान के लिए, की जाने वाली हर धार्मिक क्रिया के पीछे, अपना निश्क्रिय निर्विकल्प तत्व मौजूद होना चाहिए। सांबल्यू, आप दू लखवा जेवूचे, याद राखवा जेवूचे, स्वाद्य है पूरूता है पजी काहीं याद नहीं रहे, आत्मा डायरी आने पेंट बदू लईने बेस्वूजूद होना, गनानीना हरेक विकल्प पाचर, ज्यानी के हरेक विकल्प के पीछे, निर विकल्प तत्व मवजूद होता है, कितनी मस्त बात है, कितनी आनंद दाई बात है, क्योंकि क्रिया मात्र उपयोग की चंचल था, क्रिया मात्र में उपयोग चंचल हो जाता है, इश्क्रिय शुद्ध पारिणाम एक सुभाव हो, तो हर विकल्प के पीछे हमें निर्विकल्प तत्व हमारा मौजूद होना चाहिए, बहुत सुंदर बाते हैं, स्वाध्याय करें, अगवान की भक्ती करें, अगवान की पुजा करें, यह अरिग समर पण करके प्रभू, इज गुण का अर्ग बनाऊंगा, अर निशित तेरे सत्रश प्रभू, अर अंत अवस्ता पाऊंगा, आया के लिए निश्चे व्यवार दोनो, यह अरिग समर पण करके प्रभू, इज गुण का अरिग बनाऊंगा, यह परमार, इसी अद्भूत संदी है, जिए घ्रड़ बनाऊंगा, जो अरिग है ना, भरत बगवान, शांती कुंत वरनाथ, तीनो रतनत्रे जिरेंद्र बगवन की दोनों अरिग तो बहुत रदे को छोते, किसी भी वगवान के सामने में खड़ा रहता तो यह खास दोनों अर्ग याद आते हैं अर्गे प्रभुता आप को सु आप में निहारी के नात भाव माही में अनर्गे अर्गे धारी के नात भाव माही में अनर्गे अर्गे धारी के भरत प्रभु स्री जी नेंडरे देखो चक्रवर्ती भरत चक्रवर्ती नहीं बलखी वीतरागी स्वरवग्य और वीत्रा गी भररत थाध्न चर रहे हैं क्या बोल रहे हैं खृत्प्रभु स्री जिनेंद्र भक्ति से करूं सी रचना प्रत्प्रभु स्रीजी नेंद्र भक्ति से करूं सी रचना त्रत्वressed अमिये क्रभू अंयवो विकल्प नहें ये प्रभु मैं अपने आप में ऐसा परित्रुत हो जाओं कुझे अन्यत्र कहीं विकल्प ही नहीं आप क्या सुन्दर निश्चे और व्यवहार की संदी है आवा बेचार्च अरिग मोडे थवा जोई है फुजाओ मोडे थवी जोई है हाँ पंडी जी तमें कहो चो तो बहुत गमेश तमें गाओ ने मारा गावा थी तमने शूलाब धवाद खाटला वज जारे थाशू तरे पंडी जी काम नतिया आवा ना हाँ सीता एंड गीता समझाई चे यही आस जिन वर शरण पाओं तेरी मिट जाओं यह मेरी भाव भाव की फेरी चरण दो तुमें नात मैं सिशन वाओं हाओं की कलियां शरणे किलाओं यह सब भगवान की भकतिया हैं यह सरवग्य सभाव की प्राण प्रतिष्टा के सरवग्य की भकती तो करते लेकिन सरवगी स्वभाव की श्रच्दा नहीं करते हैं किसी विडम बना है हिसा इफ शृबगी की श्रच्दा तो करेंगे लो दों तो कहने के लिए не कि असल ने तो गुर्देश्री की भाशा ये ने सरवगन स्वभाव नी श्रच्दा हो ये प्रभू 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 तमें पर्मातमाचो एवू तो नक्की करवा दियों यहाए趣 क्यों निश्चे नक्की थे याविणा व्यावार्यमाचो नक्की न था भा अगृ डायलोग न दो्मोर्म दिया शुराख को ही जाओ fairy गोडी ने पीज़वT पीजाओ, समझाए छे, इटली वकत को चुहूं समझाए छे, आजे गुर्देश रेश्वार्थ करयो, समझाए छे काई एम पूछिये छी, समझाए जाए तो निहाल थाई जवाए, पन काई समझाए छे एटले, जे समझाए छे, जे समझावामा आवे छे एनी गंध आवे समझाए छे, काई अपेक्षाए कहवाए छे, काई ख्याल आवे छे, हाँ, सर्वगन शासन बहु गूड छे, ख्याल मायो, बहु गूड छे, सर्वगन शासन में समझवा माटे, एवा विचारों साथे 24 से कल्लाक आपडे, वलगेला होवा जोई ये जो, बहु अद्बूत वस्तु तमने बताओं, जो जो हाँ, अब दा शास्त्रों ना वाग्यो छे, जो, हतम ज्यानम क्रियाहिनम, इच्छो कि दू हो, जो ग्यान चरितार्थ ना हो, अपने आच्रण में नहो, अपने चारित्र में नहो, अपने परिणामन में नहो, वह ज्यान व्यर्थ है, आज समझ में आ रहे हैं, बहुत छुपी सी सुप्पी है, लेकिन बहुत मरम है उसमें, देखो कौन से शासर में से हैं, तत्वार्त राजवार्तिक, तत्वार्त राजवार्तिक में से ही है, अतम ग्यानम क्रियाहीनम, क्रियाहीन ग्यान व्यर्थ है, दूसरा, ग्यानात त्य ज्यान से त्याग होता है और त्याग से शांती होती है। ज्यान से त्याग होता है। ज्यान के समान पवित्र कहीं कुछ भी नहीं है। यह महाभारत में आता है वाक्य। व्यास महर्शी व्यास की रचना महाभारत उसने से ही है। नहीं ज्यानेन सद्रशं पवित्रमिह विद्यते। और चोथा देखो आप क्या लिखा है। सत्संग स्वर्ग वास है। सत्संग ही सत्संग तो साक्षात स्वर्ग का वास है। अब इससे उल्टा। सत्संग विना नर्कवास है। कैसा समझो। सत्संग के विना नर्कवास है। इसके जीवन में सत्संग नहीं है। वे साक्षात नर्कवास कर रहे। यह मैंने तीन-चार सुक्तिया आप लोग को इसलिए बताई। हम आप लोग के चिंतन मी ये होने चाहिए हम लोगो छो पकड़ाई छे जागो छो कितना सुंदर वाक्य है सत्संग स्वर्ग वास हम लाचे जे पांच मिन मा स्वध्य पूरू थया बाद पछी कोरोना ना अपडेट्स कोन जीव्या ने कोन मर्या कोन आई सीव मां भर्थी थे गया कोन डिस्चार्ज थे गया मने बताओ आर्थ ध्यान ने रहोद्र ध्यान सिवाए वीजो धंदो छेशों आपड़ा जीवन मां विचारत करो इस समय का दुरूप यूँग है इसको अपन कहते हैं अनर्थ दंड अनर्थ दंड है अनर्थ दंड है अनर्थ दंड है अनर्थ दंड मतलब अप्रयोजन भूत पाप की क्रियाओं से हमेशा बच्चते रहना चाहिए सरवग्य की शद्दा जिसे होती है सरवग्य सभाव की शद्दा होती है सरवग्य सभाव की शद्दा जिसे होती है उसे सरवग्य की भी शद्दा होती है ऐसा यह सरवग्य के अनुशासन का सरवग्य की महिमा का हमें असल में महिमा होनी चाहिए तो सुत्र साहित में हमें चमतकार को नमस्कार करने की पद्धती के संसकार द्रड़ने ही होगे। सब सुनिष्य था की नहीं और मंदिर में आते हैं तो गंदो दक्त्क केवल निर्मलं निर्मली करनंप वीट्रं पापनाशनंग हो पांपनाशनंगें य॰ य जब र sharpen यह dai य। पागलपन है पागलपन। और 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 हजी हजी सामलोका हना को चुश्वर कि चार भ case वास्तु करें घरनु वास्तु पाईनी वात करो चुआं अब केटला लोको इम केता होई चे पंडी जी तमें आओने पुजा माटे घरे तो गंदोधक साते लेता हो खेंगे भीतोमां बदे मारवाना होई मने बोलावता ने तरण लोकना नातना अभिशे कने प्रक्षालनों जल होई गंदोधक तारा विशे भोगो जे घर मां भोगवाना इघरो मां चाटवाना होई अरे प्रासुक जलती शुद्धी करो इवस्तु जुदी अंत्रो वड़े पन गंदोधक चाटवानों ना होई इगंदोधक नो तो एक जग्या छे स्थान सिर्ष जेपूर्मा में लगों जोए जेपूर्मा बेली समारे आमें प्रार्तना निकाल लेवाद करी तिने पची अभिशेक पूजा होई तो प्रक्षाल पचे आमें आरिकी वगरे देवा मांटे दियां उबा होई है तो एक कपल हतु कपल जोड़ी जोड़दार हती morning वोक माते निकले खाया न हो न वह्यां न हो न maior अपबर बंधीर नंहां दिकले औने वहला भाइशाब जाता ना जोड़दार हता लेवाम आम लहीने आल और दो स्थान तो और केवान और एक एक क्रिया पाचल केटली दुर बुद्धी जीवनी जोड़ाएली जे आप दो मोहनों महिमाच क्याल मावे चे गंदो दग अंगे मानने ताओ एवी शांती विधान ने एक वोगत आप सवने किदो तो हां वारा सासरी आमा हुँँ चार-ार दिवस एक वोगत रोकान होतो तर वर्से जारे जाहिए तर एक को गुजरी गया तो येना घर ना पंडिजी हालो आमारे घरे पगला करवा गया आमे अम रेलवे ना डबा जेओ घर चार-पांच छ आम ओरडी हो गदी अंदर अंदर अं कि आमारा बापूजी आई यहां गुजरी कि आजए तो यहां हमारे बापूजी पिता जी गुजर गए थे तो इस जगह हमें शांती विधान करना है मैंने सुचा आपके पिता जी को शांती होगी नहीं होगी लेकिन आपकी बात सुन करकर है मेरे दिलो दिमाग में आशांती फैल गई ऐसा पागलपन है शांती विदान के बारे में ऐसे ब्रह्म करम दहन के बारे में ऐसे ब्रह्म ये इसके लिए जबाब दिया पंडी जी साहब ने नय विवक्षा का तुझे ज्यान नहीं पर बाकी आगे नयों की अपेक्षा का ख्याल नहीं नशे का ख्याल नव्यवहार का ख्याल ऐसा ज्यान जीवन में जीवों का चलता है हम आप लोगं का हो भाग्य हैं कि ऐसी सुंदर जिन्वानी हम आप लोगं को मिली हैं, इसलिए तत्व की द्रश्टी रखें, प्रशस्त परिणामों में रहें, अत्येन स्वाध्याय में समय बितावें, ज्यान की आराधना में समय बितावें, सहर सातिशे पुन्नि बंदेग साथीशे पुन्य बंदेगा, उसका उदय आएगा, और साथीशे पुन्य की सामगरिया मिल जाएगी, क्रम चलेगा, और एक पल ऐसा भी आएगा, अंदर सुभाव के ऐसी महमा आएगी, साथीशे पुन्य के सहियों उधरे रहेंगे, और हम स्रेनी मांड करके केवली बन चलिए इसकी विशे चर्चा अब आप लोग कल करेंगे वन्द नाशत बार है वन्द नाशत बार है हे जिनवाणी भारती तो ही जपो दिन रैन जो तेरी शर्णा गहे सुपावे सुख चैन जावाणी के ज्यान ते सुजे लोका लोग सुवाणी मस्तक नवो सदा देत हो ढोग सदा देत हो ढोग